हेलो स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स की जो प्रोटेस्ट है उसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलता जा रहा है। हर एक state govt से उसको सपोर्ट मिल रहा है। फाइनली उड़ीसा state govt से भी उसको सपोर्ट मिला। उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने HRD Minister से इसको लेटर लिखा, पीएमओ को लेटर लिखा, जिसमें उन्होंने बात की कि जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है करंट सिनेरियो में वो कंडक्ट नहीं कराए जा सकते। इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन को करेंटली पोस्टपोन कर देना चाहिए, बिकॉज काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ट्रैवलिंग में दिक्कत आ रही है, काफ़ी सारे सेंटर्स की कमी की वजह से स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा दूर दूर तक ट्रैवल करना पड़ेगा और जो कोविड से इन्फेक्टेड होने का उनके चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। स्टूडेंट्स की सेफ्टी हमारी जिम्मेदारी है, इसलिए अभी हमको इन एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कर देना चाहिए। उन्होंने HRD Minister को सर को भी लेटर लिखा, जिसमें उन्होंने डायरेक्टली कहा कि आपको इस मैटर में जल्द से जल्द अपनी राय दे के इन एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करना चाहिए, बिकॉज अनसर्टेनिटी जो बनी हुई है स्टूडेंट्स के बीच में, उन अनसर्टेनिटी को दूर करना आपकी जिम्मेदारी है और उसको आप दूर करें। उन्होंने लिखा कि उड़ीसा में काफ़ी ज़्यादा ट्राइबल पॉकेट्स हैं और काफ़ी सारे ऐसे एरियाज़ हैं जो urban centres in the state उससे काफ़ी ज़्यादा दूर है और वहाँ से भी स्टूडेंट्स इन एग्जामिनेशंस में बैठेंगे और जो फ्लड का माहौल बना हुआ है तो इन वजह से स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन सेंटर्स तक पहुँचने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। कल जिस हिसाब से गुजसैट की एग्जामिनेशंस के बाद जो फ़ोटोज़ सामने निकल के आई हैं उससे ईजिली पता कर, किया जा सकता है कि कैसे स्टूडेंट्स को ट्रैवलिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। फ्लड कई जगह आया हुआ है जिससे स्टूडेंट्स भीगते हुए वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर्स तक जा रहे थे, बिकॉज एग्जामिनेशन गवर्नमेंट ने कंडक्ट कराया। बता दें उड़ीसा पेरेंट एसोसिएशन ने भी NEET/JEE पोस्टपोनमेंट के रिगार्डिंग और क्लैट एंट्रेंस एग्जामिनेशन के पोस्टपोन के रिगार्डिंग भी पीएमओ को कल लेटर लिखा है और डायरेक्टली जो सुब्रमण्यम स्वामी जी हैं उनका लेटर उनका भी एक्सेप्ट हो चुका है पीएमओ ने और उसको एज अ नेशनल इंटरेस्ट के रूप में उस लेटर को एक्सेप्ट किया और जल्द से जल्द उस पर मीटिंग होकर एक फाइनल डिसीजन लिया जाएगा। आज मीटिंग थी और फाइनल डिसीजन शायद आज ले लिया जाए, तो सभी स्टूडेंट सुबह से उसी का वेट कर रहे हैं और धीरे-धीरे स्टूडेंट्स की इस प्रोटेस्ट को सपोर्ट भी बहुत मिलता जा रहा है। कोई भी अपडेट आएगा तो मैं आपको ज़रूर दे दूँगा। आज जितनी भी अपडेट्स आती रहेंगी वो मैं आपको देता रहूँगा, तो आप प्लीज़ चैनल को Subscribe करके ज़रूर रखिएगा।